नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सुर्जीत शामल और आप देख रहे हैं वरकर भॉइस आज हम बात करेंगे बिहार नियोजित सिक्षक के वारे में जो उनका केस चल ला है सुप्रीम कोट में समान काम समान बेतन का इसके लिए आप से अनरोध करूँगा आप इस वीडियो का ला क्योंकि इसके पहले भी हमने आर्टिकल के माद्यम से हमने मैसेज देनी की कोशिश की थी लोगों में इसका अच्छा कासा असर भी देखने को मिला था और काफी संख्या में जो वहां के चिक्षक्टे वह एक जूट हुए और एक मंच प्या करके इस लराई को लड़ने का एवान किया था लेकिन वह सक्सेस हो नहीं पाया तो आपसे उन्रोद करूंगा इसको लास तक देखेंगे और साथी आपने अगर हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब करेंगे और साथी अपने साथियों के साथ सेयर करेंगे 26 अक्टूबर 2016 का जो सुप्रीम कोट का फैसला था उसके अधार पे पतना हाई कोट ने एक एतिहासिक फैसला दिया जिसमें की ना केवल जो नियोजिस सिक्षक हैं उनको शमान काम का समान बेतन देने का ओर्डर किया बलकि 2009 से उनको एरियर देने की भी बात कही गए अगर हम मोटे तौर पे देखते हैं तो अगर एक सिक्षक की इस ओर्डर के हिसाब से अगर 40 एर सैलरी होती है तो पर्ती टीचर कम से कम 25 लाक रुपे का एरियर मिलना तैथा जिसके बाद मुझे क्या किसी को भी नहीं लगता है जो सरकार बीना सुप्रीम कोट गए बहुत आसानी से यह जो सैलरी है वो सिक्षकों को देती लेकिन इसके बाद अब क्या हुआ उस तक पर हम गौर करेंगे इसके बारे में हमने पिछले भी पहले भी दो तीन आर्टिकल लिखा अपने ब्लॉग www.workerboys.in उन आर्टिकल को इस वीडियो के description में मैं दूंगा आप उसको परहेंगे तो आपको लगेगा जो जो अभी हो रहा है वो काफी पहले हमने बताया था अपने आर्टिकल के मादलम से लोगों को चाहिवा याची करता तक भी मुझे लगता है जो हमारा मैसेज है पहुंचा था और कुछ हमारे साथी हैं जो कि काफी पहले से सिक्षकों को एक मंच पिलाने का पर्यास कर रहे हैं उनका पर्यास भी फौरी तोर पे लागू हुआ था लेकिन अचानक से क्या हुआ एक दो मीटिंग हुई इसी बीच क्या होता है दो गुटों में मारपीट होता है क्योंकि सोहाविक सी बात है जब इस तरह का कुछ अंदोलन खरा होने होता है तो सरकार के भी कान खरे होते हैं और जैसे ही सरकार के कान खरे होंगे तो वैसे ही आपके बीच उनका यह होता है कि आपके अंदोलन को किसी भी तरह तोरना जो की अंदोलन एक बंते बंते रह गया फिर भी लोगों ने ठान था और एक जूट हो करके गर्दनी बाग में एक मंच बिना कोई बैनर के पहुंचके उसके बाद मजबूरन जो सिक्षक नेता के संके नेता थे उनको मजबूरन वहां पहुंचना परा जो कि आगे सक्सेस नहीं हो पाया क्योंकि सभाविक है बिना नेत्रित्व करता के कोई भी अंदोलन सफल नहीं होता इन फानन में कुछ उत्साही हमारे सिक्षक नेता या फिर याची का करता सुप्रीम कोड में जाकर के के विएट पायल करते हैं उसके बाद फिर सरकार आकर के उस फैसले को चुनोती देती है और उसके बाद यह पहला जो सुनवाई होता है जन लग बग बग नौ महीना बीतने को आए हैं लेकिन अभी तक अभी अन्तिम फैसली पर पहुंच नहीं पाया है इतना तो हर किसी को करता हुने ये किया हमने पहले भी कहा था कि सारे लोग मिल करके एक वकील लखिए एक या दो सीनियर वकील लखिए और उसके दौरा आप अपनी बात कोट के सामने समख्ष पेस करें बस यह कहना था लेकिन ऐसा नहीं किया गया उसके और गल्ती उन्होंने यह कर ली जो सारे लोग उने अपना अपना वकील किया वकील meilleur करने के बाद समने पढ़ डेट के हिसाब से कर लिया जो कि सरकार को भी पता है आप एक इक प्लान अपना सोसल मेडिया के तुरू या फिर पिर मद्न से भी हो I can't हो आप सरकार तक पहुंचाथे हैं जबाई hobsound करने वाले हैं सरकार को पता होता है जबकि कभी भी डा जाता है तो अपना प्लान कभी भी लोग उजागर नहीं करते हो जब कोट के सामने समक्षपेस किया ता उसके बाद से आपस में आपका मतभेइद जिसके माध्यम से कोट में टेट नन टेट की बात था गई, सरकार तो पहले से ही उनकी मनसा थी, ये योग नहीं है, और आपके ही कुछ याचिका करता हूँने, मिलकर योग अयोग की बात, टेट नन टेट की बात, फैलाई वहां पे समीशन भी दिया, और जहां पटना हाई कोट में करीब 13 याचिका कर करता हो गए जिसके बाद सोहाविक सी बात है हर कोई अपनी अपनी बात रख रहा है लेकिन जो सही बात है वो कोई नहीं रख रहा है हर कोई कह रहा है कि हम योग हैं हम योग हैं लेकिन सोचने की बात है यहां योग-अयोग की कोई लराई ही नहीं है यहां पे जो सुप्रीम worker के लिए एक बहुत ही एतिहासिक फैसला दिया, जिसके अनुसार मन्य कोट ने कहा था कि अस्थाई या contact पे काम करने वाले करमचारियों को भी नियमित करमचारियों के बराबर सहले मिलने चाहिए, कोट ने कहा कि बराबर काम के लिए बराबर पैसे को मानना होगा कोट के बेंच ने यह भी कहा कि कम पैसे देना दमनकारी है जस्टिस जेस खेहर और एस बोगदे ने अफैसला सुनाया है कोट ने कहा कि एक ही काम में लगाया गया दो लोगों को किसी दूसरे व्यक्ति से कम सैली नहीं दे जा सकती भारत के बेलफेर एस्टेट होने का तर्क भी दिया गया और कहा गया कि कम पैसे पर काम करवाना माननी गर्मा के खिलाफ है आपने सुना होगा कि यह जो फैसला था वो समान काम समान वेतन खाथा ना कि योग और अयोग का था इसमें कहीं भी यह नहीं कहा हुआ है कि आप यह योग हैं या फिर आपका बहाली इस तरह से हुआ या बहाली उस तरह से हुआ हाँ पहले यह था पहले यह कानून था क्योंकि एक सुप्रिम कोट का फैसला आया था उसमें ये कहा गया था जो भई समान काम समान वेतन के लिए तीन चीज बरावर होना चाहिए एक एक्सप्रियेंस बरावर होना चाहिए एक उनका क्वालिफिकेशन बरावर होना चाहिए और तीसरा उनका जो भरती है उसका तरीका बरावर होना चाहिए उसके बाद जो 26 अक् में यह सीधा था आपने काम बराबर कराया तो आपको दाम भी बराबर देना होगा और मैंने देखा कि नियोजेश सिख्षक के मामले में इस तरह की कोई बात ही नहीं की जा रही है केवल बात यह की जा रही है जो हम जादायोग हैं चाहे वो कोट के अंदर हो चाहे कोट के ब दारासाई कर देंगे जबकि आज साथ महीना हो गया और बाइस डेट आपके ही माध्यम से मुझे ख़वर मिली आठ से दस लाक रुपया पर डेट आप वकील के फीस पे खर्च कर रहे हैं अब सभाविक सी बात है जहां पर बीच डेट गया तो सरकार को पता है जो दस डेट और खीज दो यह ऐसे ही दम बोल जाएंगे कई आचिक करतावने कला के ब्यान दिया जो कोट ने हमें डेट दिया और मात्र हमें पांच मिट सुना हमें दस मिट सुना तो उनको भी समझ में आ गया यह यह बात तो मुझे पहले ही समझ में आ गया था यह हमने ब्लॉग में भी लिखा है कि आप कितना भी मेहमत कर ले कितना भी जोड लगा ले लेकिन और वही होगा जो जजज साहब चाहेंगे आपके चाहने से नहीं होगा आप चाहें कितना भी आप फोर्स क्यों नहीं हो लेकिन अंदोलन एक ताकत होती है उसमें आपका ताकत काम करता है यहां पे आप कितना भी तागत लगाएंगे तो जजज सहाब के जजज सहाब जो फैसला देंगे वही होगा लेकिन हमें डर है जिस तरह से आपने समीशन रखा है कल को कहीं एक्जाम कंड़क्ट न कड़ा दिया जाए लेकिन आपको भी एक मौका है अभी आपको रिज्वाइंडर देने का फिर से कहा गया है तो जब जहां तक आपका बता रहे थे कल तक केस क्लोज हो गया है लेकिन फिर से रिज्वाइंडर यानि कि आपको दुबारा से एक मौका मिल ला है तो अभी से कोशिज आप यह कीजिए जो जितने भी याची का करता हूं चाहे 104 हो चाहे 107 ही क् आप आपस के तकरार को बंद कीजिए इसके साथ ही हो सकता है आप थोड़ा दिर के लिए आपको लगेगा जो मैं गलत बता रहा हूं लेकिन जो मैं फैक्ट बता रहा हूं वो सही है और इसको आप अनुहब कीजिएगा तो आपको लगेगा जो एकदम सही राह में बता रह रखिए और रिज्वाइंडर उनसे करवाईए ऐसा कुछ नहीं है जो कल को यह आएगा इस तांग के वकील ने इन्होंने बोला उस तांग के वकील ने आप लोग एक साथ घोसित कीजिए खड़ाओ करके जो भाई सब मिल करके हमने फैसला किया जो यह वकील साब हमारा रिज कीना से समझा नहीं पा रहे हैं कि यह उन्हीं का फैसला है साथ यह आप से अन्रोध करूंगा कि आप डिस्किप्शन में जा करके जो पीछे हमने आर्टिकल लिखा है पड़ें जो हमने आसंका पहले जाहिर की थी उस तरह का ही महौल कुछ त्यार हो रहा है अन्रोध करूं करूंगा आप हमसे बने रहें आगे भी मुझे कुछ जानकारी मिलेगी तो मैं आप से सेर करूंगा धन्यवाद